क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, construct a rectangle whose adjacent sides are five centimetre and three point eight centimetre. बहुत ईजी है बच्चों, ठीक है। हमें एक रेक्टेंगल ड्रॉ करना है, ठीक है। देखिए रेक्टेंगल हमें कंस्ट्रक्ट करना है बेसिकली। ये हमारा है rectangle A B C D. Rectangle में हर एंगल तो नाइन्टी होता है बच्चों, ठीक है, ये सारे नाइन्टी होते हैं उसमें, ये हो गया ना रेक्टेंगल में। अच्छा, इसमें बोला है टू एडजेसेंट साइड्स आर इतनी, मतलब एडजेसेंट क्या होती है, फाइव सेंटीमीटर, ये हो गया हमारी three point eight centimetre. Adjacent मतलब ऐसे वाली, मतलब ये दो, ये दो बगल वाली बोल सकते हो आप, नेक्स्ट वाली, ये दो, ये दो, या ये दो, या ये दो। अगर ये पाँच है तो ये भी पाँच होगी बच्चों, है ना, क्योंकि रेक्टेंगल ये थ्री पॉइंट एट है तो ये भी थ्री पॉइंट एट होगी। तो यहाँ पे लिखेंगे steps of construction, steps of construction. आप इसमें काम कर सकते हो, आप यहाँ पे थोड़ा सा लिख सकते हो, आप बोल सकते हो लेट ए बी, ये वाला A B C D is a rectangle, ठीक है, हुज, नहीं हुज रहा तो सिंपल से लिखेंगे A B C D is a rectangle हो गया, ए बी बराबर है किसके, डी सी के बराबर है फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। और इसने क्या बोला हुआ है, और ये बी सी, और बी सी बराबर है ए डी बराबर है थ्री पॉइंट एट सेंटीमीटर, ठीक है। और एंगल ए बराबर है एंगल बी बराबर है एंगल सी बराबर है एंगल डी बराबर है नाइन्टी डिग्री, ये तो होता ही है, ठीक है। अब यहाँ पे हम स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिख लेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चों, सबसे पहले हम बनाएंगे ए बी। तो यहाँ पे हमने ड्रॉ कर दिया ए बी, कितना है फाइव सेंटीमीटर, इसको हम लिख लेंगे ड्रॉ अ लाइन सेगमेंट, ठीक है, A B equals to five centimetre. अब यहाँ पे नाइन्टी बना दो, नाइन्टी एंगल बनाने की ज़रूरत क्या है, देखो यहाँ पे जो है थ्री पॉइंट एट बनाना है आपको, मतलब यहाँ पे डी आएगा फॉर एग्जाम्पल थ्री पॉइंट एट हमें लेंथ लेनी है, मगर वो लेंथ मैं कहाँ लूँ, मतलब मैं ऐसे खोल दूँ उसको कितना खोलूँ, मतलब ऐसे लगाऊँ, ऐसे लगाऊँ, ऐसे लगाऊँ, कहाँ लगाऊँ, है ना। तो यहाँ पे हम नाइन्टी बना लेंगे, ये एंगल कितना है नाइन्टी, तो नाइन्टी सबको बनाना आता है। कंपास लेंगे, इसमें कोई भी रेडियस लेंगे, उसको ऐसे करेंगे, यहाँ पे कट लगाएंगे, यहाँ पे कट लगाएंगे और यहाँ पे बीच में कट लगा देंगे, ये आपका ऐसे नाइन्टी बन जाएगा, ऐसे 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 ऐसे, ये आपका नाइन्टी बन जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम इसको एक, हम इसको पूरी लाइन बनाएंगे क्योंकि हमें यहीं पे डी बनाना है कहीं पे, ये ऐसे हमारा नाइन्टी बन गया। तो सेकंड पॉइंट लिखेंगे हम, construct angle, construct at A, construct at A angle, ऊपर नाम देंगे, मान लो यहाँ पे हमने एक्स नाम दे दिया, X A B, X A B equals to ninety degree, ठीक है। सेम यहाँ पे करेंगे, सेम यहाँ पे भी कर लेते हैं, बाद में कट लगा लेना, सेम यहाँ पे भी कर लो, है ना। तीसरा पॉइंट, कंस्ट्रक्ट एट क्या हो गया, construct at B, construct at B angle. अब यहाँ पे बनाएंगे ना, यहाँ पे तो बनाया हमने ऐसे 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 करके, तो यहाँ पे जब हम बनाएंगे तो यहाँ पे आप ले लो वाई, ठीक है, Y, Y B A, B A equals to 90 degree. और इसका कोई बच्चों फॉर्मेट, मतलब इसके कोई ऐसा नहीं है कि पहले यही स्टेप करना है। फॉर एग्जांपल काफ़ी बच्चे ऐसे भी कर सकते हैं कि उन्होंने ये लगाया, ये 90 बनाने के बाद उन्होंने यहीं पे फोर, यहीं पे रख के 3.8 सेंटीमीटर लिया और उन्होंने डी का आर्क लगा दिया और उन्होंने मतलब डी पॉइंट बना दिया, फिर यहाँ पे ए बना दिया। ऐसा कुछ नहीं है, आप पहले दोनों बना लो, आप जैसे आप जैसे आपको बनाना है पहले आप कोई सा भी स्टेप करो, वो आपकी मर्जी है, बट बनना चाहिए, ठीक है। अब हम फोर्थ पॉइंट क्या लिखेंगे, अब हम एक काम करते हैं 3.8 का लगा लेते हैं, क्या आ, कट लगा लेते हैं। तो बोलेंगे take radius 3.8 centimetre and draw an arc from, draw an arc कहाँ से बच्चों, ए से, draw an arc from A to cut, to cut A X, to cut A x at किस पे, डी पे, ठीक है। इससे पहले वाले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 7 में मैंने यहाँ पे थोड़ा मतलब ऐसे लिख दिया था, इंटरसेक्ट करके मैंने, मैंने, मैंने लिख दिया था कि टेक रेडियस और इंटरसेक्ट करने का कोई मसले की बात नहीं है, आप थोड़ा सा इसको ठीक कर सकते हैं। ये, ये लाइन ज़्यादा अच्छी है, आपको ऐसे लिखना है, ठीक है। तो यहाँ से हमने किया था, तो यहाँ पे हमने क्या करा, यहाँ पे मान लो हमने कोई कट लगा दी, मान लो हमारा जो है 3.8 का कट मान लो हमारा यहाँ पे आ रहा है, जैसे लेट से यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो इसका नाम दे देते हैं डी, इसका नाम क्या हो गया, डी हो गया। सेम यहाँ पे करेंगे फिफ्थ में, ठीक है। तो क्या बोलेंगे, विद द सेम रेडियस, मतलब सेम रेडियस से जो हमने ली थी ऊपर वाली, विद द सेम रेडियस, ठीक है। आप चाहो तो ब्रैकेट में लिख भी सकते हो यहाँ पे 3.8 सेंटीमीटर, ठीक है। With the same radius draw an arc from B to cut X Y B at, किस पे कट करा रहे हो बच्चों इसको, सी पे, एट सी। तो यहाँ पे सी में लगाना, यहाँ पे जैसे ये लगा ना तो यहाँ पे भी लगा दो, ये हो गई सी। उसके बाद 6 पॉइंट लिख दो, ज्वाइन, क्या करोगे ज्वाइन, ये ज्वाइन करोगे D C, join D C, join D C, बस, है ना। ये 90 है, ये 90 है, ये कितना है आपका 3.8, ये भी आपका कितना है 3.8, ये 5 है तो ये भी 5 सेंटीमीटर है, ठीक है। Hence A B C D is the required rectangle, ठीक है। इस तरीके से आप रेक्टेंगल को बना के ख़त्म कर दोगे, काफ़ी ईजी है बनाना।